हेलो दोस्तों तो पिछली वीडियो में हमने रिबेट एंड डिस्काउंट एक्सपेंसेस की एंट्री डाली है। तो अब इस वीडियो में हम रिबेट एंड डिस्काउंट इनकम की एंट्री डालेंगे। तो चलिए वो एंट्री डालते हैं और किस सिचुएशन में हमें वो एंट्री डालनी पड़ेगी। तो उसके लिए सबसे ऑल्ट एल करके ये अकाउंट ओपन कर लेते हैं। ये पिछली एंट्री से मिलता जुलता ही है। तो ये देखिए सर्वन ट्रेडिंग कंपनी से हमने ये क्या किया, परचेज किया हुआ है। तो ये टोटल एक लाख पंद्रह हजार छः सौ पंचानवे रुपये की हमने परचेज की हुई है। तो हमें टारगेट मिला हुआ था, तो अगर एक लाख रुपए की परचेज हम करेंगे तो ये हमें वन थाउजेंड की हमें ये डिस्काउंट हमें दे देंगे, ठीक है ना। पिछली वीडियो में हमने अपने अपने कस्टमर को डिस्काउंट दिया था, तो इस वीडियो में जो हमारा सप्लायर है, जो हमें माल सप्लाई करता है, वो हमें डिस्काउंट दे रहा है कि अगर हम एक लाख रुपए का माल गुड्स परचेज करेंगे तो वन थाउजेंड का डिस्काउंट दे देगा। तो आइए ये वाली एंट्री डाल लेते हैं। तो ये अपना टारगेट हो चुका है कंप्लीट, एक पंद्रह छः सौ पंचानवे का हो गया है। तो इसके लिए हमें जर्नल वाउचर में जाना पड़ेगा और एंटर ट्रांजेक्शन में जर्नल वाउचर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे डेट आप डालेंगे जो जिस डेट को आपको डिस्काउंट मिला है। तो यहाँ पर हमें <clears throat> debit करेंगे सर्वन ट्रेडिंग कंपनी को, हजार रुपये इसने हमें दे दिया है, ठीक है ना। और यहाँ पे हम लिखेंगे रिबेट एंड डिस्काउंट, पर ये आप देख सकते हैं ये हमारा यहाँ पे डेबिट है, ठीक है ना, खर्चा है, एक्सपेंसेस है। तो ये या तो आप इसी में एंट्री डाल सकते हैं, ठीक है ना। ये तेईस सौ में से थाउजेंड रुपीज आपका लेस हो जाएगा, या तो आप इसके लिए अलग से अकाउंट भी बना सकते हैं इनकम के लिए। तो आप यहाँ पे बना सकते हैं, एफ थ्री कीजिए और यहाँ पे लिखिए। इससे थोड़ा आपको इजीली पता लग, लग जाएगा अगर अलग से अकाउंट बनाएंगे तो। Rebate एंड discount इनकम, ठीक है ना, साथ में इनकम लिख, लिख दिया। और यहाँ पे होगा इनकम में आएगा इनकम, इनकम इनडायरेक्ट में, ठीक है। यहाँ पे इसको एंटर एंटर करते हुए सेव कर लीजिए। तो ये ट्रेडिंग में जाना है, अपना प्रॉफिट एंड लॉस में जानी है इनकम, यहाँ पे लिख सकते हैं हम। यहाँ पर भी हम लिखेंगे discount for discount of target complete, ठीक है ना। और इसके बाद इसको आप यहाँ से सेव कर दीजिए, ये सेव हो गया। तो ऑल्ट एल कीजिए फिर यहाँ से और सर्वेंट ट्रेडिंग का अकाउंट देखिए। तो ये देखिए ये डेबिट साइड आ चुका है। अब एक लाख चौदह हज़ार छः सौ पंचानवे रुपीज़ रुपये पैसे लेने हमने, तो अब इत, एक चौदह छः सौ छः सौ रुपये तो इसने दे दिया, हमने इसको पेमेंट दे दिया, सॉरी हमने देने हैं उसके, ये गलत बोल दिया मैंने, क्रेडिट है, ठीक है ना। क्रेडिट का मतलब देने हैं, अगर हम किसी से सामान खरीद रहे हैं तो उसके पैसे देने ही होंगे ना, तो ये क्रेडिट ही है। तो अब इसके हमने पैसे देने हैं, एक चौदह छः सौ रुपये इसको हम दे देते हैं। तो ट्रांजेक्शन में पेमेंट में जाएंगे और यहाँ पे जो चेक की डेट है वो आप लिखेंगे, बैंक अपना सेलेक्ट करेंगे, इसमें जीएसटी नोट क्या एप्लीकेबल होगा, सर्वेंट ट्रेडिंग। तो <clears throat> एक चौदह, ये नीचे करंट बैलेंस एक चौदह छः सौ पंचानवे रुपये इसके खड़े हुए हैं, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आप इसको, इसको आप एक चौदह छः सौ की पेमेंट कर लीजिए, यहाँ पे लिख दीजिए चेक नंबर, ठीक है ना, एक सौ चार तीन सौ, ये वैसे ही मैं डाल रहा हूँ चेक नंबर, तो आप अपनी चेक बुक में जो आपका चेक नंबर होगा वही डालेंगे। तो यहाँ पे यूबीआई का चेक दिया हमने, ठीक है ना, ऊपर बैंक में हमारा यूनियन बैंक और यहाँ पे यूबीआई लिख दिया, इसको सेव कर लीजिए, एफ टू कीजिए। फिर अब ऑल्ट एल फिर करेंगे, फिर सर्वेंट ट्रेडिंग अकाउंट देखेंगे तो ये नाइन्टी फाइव रुपीज़ है, ठीक है ना। तो ये नाइन्टी फाइव रुपीज़ तो क्या हो गया, ये कर दिया हमें उन्होंने माफ़। इतना जब हमने पेमेंट दे दिया उनको टाइम पे, वो बोलते कोई बात नहीं नाइन्टी फाइव रुपीज़ रहने दो तुम देने को, तो उन्होंने ये भी हमारा माफ़ कर दिया। तो ये नाइन्टी फाइव रुपीज़ भी हम अब करेंगे, इसकी भी एंट्री डालनी है। तो या तो इसको आप रिबेट एंड डिस्काउंट में एंट्री डाल सकते हैं, या तो राउंड ऑफ का एक अलग सा अकाउंट बना के वो भी डाल सकते हैं। तो ये भी हम डाल देते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे सर्वेंट ट्रेडिंग, ठीक है ना, कितने रुपए है, ऑल्ट एल कीजिए नाइन्टी फाइव है, तो ये देखिए नाइन्टी फाइव रुपीज़ देने हैं, तो डेबिट नाइन्टी फाइव और यहाँ पे राउंड ऑफ देखिए अकाउंट है, तो ये राउंड ऑफ ही है, ठीक है ना, ये राउंड ऑफ दे दिया या डिस्काउंट दे दिया हमने। तो ये आखिर होगा तो हमारा खर्चा ही है ना, ये उसमें इनकम पे जाएगा। ये देखिए अगर क्रेडिट हुआ, राउंड ऑफ हुआ तो ये इनकम पे जाएगा, अगर ये होता डेबिट फिर ये हमारा जाता खर्चे पे, अगर डेबिट होता तो ये हमारा खर्चे पे जाता है। इस टाइम ये हमारा है क्रेडिट, ये हो गया इनकम। तो इसको जब मर्जी हम इस वैल्यू को रिबेट एंड डिस्काउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो अगर <clears throat> इसको सेव कर लीजिए आप, amount, amount of round off, ठीक है ना, तो ये सेव कर लिया इसको एफ टू। तो ऑल्ट एल कीजिए, रिबेट एंड डिस्काउंट, ये देखिए इनकम वाला एफ टू कीजिए, ये थाउजेंड रुपीज़ हमारा क्रेडिट हो गया, ठीक है ना। और राउंड ऑफ का भी देखिए ये भी क्रेडिट हो गया, तो इसका मतलब ये भी हमारा इनकम में आ गया है नाइन नाइन्टी फाइव रुपीज़। तो आप यहाँ इसको भी जर्नल वाउचर के थ्रू अगर आपको लगता है कि मतलब इस इसको ट्रांसफ़र करना है, जैसे आपका सीए एडवोकेट वगैरह बोलेंगे कि इसको रिबेट एंड डिस्काउंट में लेके जाओ राउंड ऑफ को, तो आप इसको जर्नल के वाउचर के थ्रू एंट्री डाल सकते हैं। पर इससे क्या हो जाता है, ये अलग अकाउंट क्यों बनाया मैंने, इससे हमें एग्जैक्टली पता चल जाएगा, ठीक है ना, कि आखिर हमें इनकम कितनी हुई है, जो हमने टारगेट अचीव किया है वन थाउजेंड। तो इसलिए मैंने उसको रिबेट एंड डिस्काउंट में उसकी एंट्री नहीं डाली है, मैंने अलग से ही अकाउंट बना लिया है। तो इस वीडियो में हमने रिबेट एंड डिस्काउंट इनकम की एंट्री डाल ली, सीख ली है जर्नल वाउचर के थ्रू। तो अब मुझे सवाल पूछते हैं कि जर्नल वाउचर क्या होता है। तो जर्नल वाउचर देखिए एक ट्रेडिशनल वाउचर है, तो ये एक पुराना मतलब जो पुराना तरीका था बुक्स लिखने का, वो डेबिट और क्रेडिट को लेके लिखते थे, ठीक है ना। तो अब क्या हो चुका है, अब कंप्यूटर टाइम, कंप्यूटर जनरेशन है, तो सॉफ्टवेयर चला के हम बुक्स लिख सकते हैं। तो इसलिए इन्होंने सॉफ्टवेयर वालों ने इजी बनाने के लिए सेल्स अलग से बना दिया है, परचेज का वाउचर अलग से, ये सारे अलग से बना दिए हैं, ठीक है ना। तो इसको और डिटेल में मैं अगली नेक्स्ट वीडियो में बना दूंगा, बिल्कुल डिटेल से एक एक वाउचर के बारे में मैं एक्सप्लेन करूंगा कि कौन सा वाउचर किस लिए होता है। तो अभी <clears throat> इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।